सो हेलो गाइस, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम अपने sara akash के पार्ट टू के जो सिक्स्थ चैप्टर है उसका जो बाकी का पार्ट है उसे कंप्लीट करने वाले हैं, जिसके बाद हमारा ये आज का भी चैप्टर खत्म हो जाएगा। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप अपना रीडिंग मटेरियल अपने सामने में रख लीजिए, क्योंकि हम इसका लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशन आज करने वाले हैं। अब इस चैप्टर में बेसिकली होता क्या है कि हमने लास्ट चैप्टर में देखा था कि समर को जब पता चलता है कि उसकी नौकरी लग गई है तो वो बहुत ज़्यादा खुश होता है और यह बात जाकर वो जल्दी से जल्दी अपनी पत्नी प्रभा से कह देना चाहता है। लेकिन वह ऐसे ही नहीं जाना चाहता था, वह चाहता था कि वह प्रभा के लिए कम से कम दो धोती ले ले। तो उसने अपने दोस्त दिवाकर से बीस रुपए उधार लिए थे और वह उसे लेने के लिए उसके घर पे गया था और वह वहाँ पर पैसे लेकर वापस निकल ही रहा था कि तभी शिरीष भाई साहब वहाँ पर आ जाते हैं और उसे अपनी बातों में उलझा कर रख लेते हैं, जिसकी वजह से वो ठीक टाइम पर नहीं निकल पाता है, उसे लेट हो जाता है। बाद में वो कह देता है कि मुझे जल्दी जाना है और फिर शिरीष भाई साहब उसे छोड़ देते हैं। और उसके बाद क्या होता है कि जो समर है वह दुकान में जाकर धोती खरीदता है या नहीं, या फिर खरीदता है तो वह देता है या नहीं, उसके बाद क्या होता है वह हम आज जानने वाले हैं। एक धोती का दाम जब बारह रुपया सुना तो सारा उत्साह मर गया। सोचा था कम से कम दो धोतियां तो ले ही जाऊंगा, खैर एक ही सही, यही क्या कम है। उस समय धोती का बंडल कभी इस हाथ से उछलकर उसमें पहुंच जाता और कभी उस बगल से उस बगल में। तो समर अब धोती के दुकान पे चला गया। यहाँ पर धोती का मतलब साड़ी होता है। तो समर जो है वह धोती के दुकान पर चला गया है और वहां जाकर वह धोती खरीद रहा था और, और उसके पास बीस रुपए थे। तो उसने सोचा था कि शायद दस रुपए की एक धोती आएगी तो वह दो धोती खरीद लेगा, लेकिन एक धोती बारह रुपए की थी और समर उतना मोल भाव करना जानता भी नहीं था, इसलिए उसने सिर्फ एक ही धोती खरीदी और कहा कि यह एक ही धोती कम थोड़ी है, मैं इसी को प्रभा को दे दूंगा। और वह इतना खुश था कि वह जो धोती का बंडल था वह उसके हाथ में संभल नहीं रहा था। वह कभी इस हाथ से उछलकर उसमें जा रहा था और कभी इस बगल से उसमें जा रहा था। पांव सीधे ही नहीं पड़ रहे थे। मन होता था कि सड़क बर्फ के ढलान की तरह चिकनी और ढालू होती तो फिसलता दंदनाता हुआ मैं पल भर में घर पहुंच जाता। अब समर कहता है कि मेरा यह मन कर रहा है कि यह जो सड़क जो कि अभी इतनी रूखी है, अगर यह फिसलन वाली होती तो मैं इस पर एक बार फिसल कर चला जाता। मतलब यहाँ पर समर को बहुत जल्दी है प्रभा के पास जाने का, लेकिन वह जो न, उसे जो देर हो रही है वह उसी को लेके परेशान है और कहता है कि अगर यह रोड नॉर्मल ना होकर फिसलन भरी होती तो मैं जल्दी से जल्दी प्रभा के पास पहुंच जाता।
धोती प्रभा को देता तो वह उछल पड़ती। एकदम ऐसा लगता जैसे आसमान से उतरता हुआ चला आ रहा हूँ। चलते चलते कभी अपने आप ही मुस्कुराता और कभी बड़बड़ाता, कभी उंगलियों पर हिसाब लगाता हुआ सिर झटकाता और होंठ कस लेता, फिर अपने इस पागलपन पर खुलकर हंस पड़ता। अब भगवान करे रिजल्ट भी अच्छा निकल आए तो मज़ा आ जाए, सारी मुश्किलें हल हो जाएं, फिर एमए करने में रह ही क्या जाएगा। तो समर जो है वो बहुत ज़्यादा खुश था। वो कभी अपने आप से बात कर रहा था, तो वो कभी अपनी उंगलियों पर हिसाब लगा रहा था, तो वो कभी बहुत ज़्यादा खिलखिलाकर हंस रहा था, तो वो कभी अपने इस मूर्ख पाने पर मुस्कुरा भी रहा था। और वह यह भी सोच रहा था कि जिस तरीके से मेरे साथ एक बहुत अच्छी घटना हुई कि मेरी नौकरी लग गई है, वो भी सत्तर रुपये की नौकरी लग गई है, ठीक उसी तरीके से अगर रिजल्ट भी अच्छा हो जाएगा तो मैं आगे की पढ़ाई भी अच्छी तरीके से कर पाऊँगा। भगवान करे सीरियस होता तो भगवान की भी खाल उधेड़ डालता। हूँ, मूर्ख है। वैसे बात तो सच ही कहता है, लेकिन भाई बिना सभ्यता, संस्कृति और धर्म के कहीं काम चलता है। कहते थे आपकी अब हम वहाँ आ गए हैं जहाँ आदमी को मानवता के सिवा किसी भी धर्म की ज़रूरत नहीं है, मगर हमारा धर्म तो अनादि है। अब समर के दिमाग में बहुत कुछ चल रहा था और और उस समय उसके मन में शिरीष भाई साहब को भी लेकर चल रहा था। तो वह कहता है कि अगर शिरीष भाई साहब मेरे साथ होता तो फिर वह क्या करता। उसको ख्याल आता है कि भगवान ऐसा करे कि मैं अच्छे रिजल्ट से पास हो जाऊं, लेकिन जैसे ही उसे भगवान का ख्याल आता है ठीक उसी समय पर उसे शिरीष भाई साहब का ख्याल आता है, जो कि भगवान और आस्था से जुड़े चीज़ों में उनकी खिल्लियाँ उड़ाया करता था। तभी वह कहता है कि अगर आज शिरीष भाई साहब मेरे सामने होता तो वह इसकी भी खिल्ली उड़ा देता। हाँ, मूर्ख है वह तो, लेकिन कभी कभार ठीक ही बात करता है। लेकिन भाई आप एक बात बताइए, बिना संस्कृति, सभ्यता और धर्म के कहीं काम चलता है? वह कहता था कि अभी हम उस मोड़ पर आ चुके हैं जहाँ पर इंसान को किसी भी धर्म से ज़्यादा मानवता की ज़रूरत है, मगर हमारा धर्म तो अनादि है। अरे इतनी सी बात पर दो घंटे लगातार बहस होती रहती। मुझे जल्दी पड़ी थी कि कैसे प्रभा के पास पहुंचूं और अपने बहस किए हुए चले जा रहे थे। हाय, उस बेचारी ने भी कितनी मुसीबतें सही हैं, यही पहली चीज़ ले जाकर उसे दूंगा। फिर वह कहता है कि अरे यार, यह सब बात के लिए हम दो घंटे तक बहस करते रहे। मुझे थी कि मैं कब जल्दी से जल्दी प्रभा के पास जाकर उसे यह धोती दे दूं, और वह मुझे अपनी बातों में उलझा कर रखा था। मैंने जैसा कहा कि उसके दिमाग में सोच मतलब एक बार इधर जाता है तो एक बार उधर जाता है। फिर जब उसे प्रभा की याद आती है तो वह यह सोचता है कि प्रभा ने भी कितना कुछ सहा है। तो फिर वह कहता है कि मैं जल्दी से जल्दी प्रभा के पास जाकर उसे यह दे देना चाहता हूँ, यह पहली चीज़ मैं ले जाकर उसे दे रहा हूँ। तो समर का दिमाग अभी अस्थिर है, उसके दिमाग में कोई भी सोच एकदम से बैठी हुई नहीं है। वह तरह तरह के बातें सोच रहा है। कभी वह शिरीष भाई साहब की बात सोचता है, तो कभी वह प्रभा की बात सोचता है, तो कभी वह एमए की बात सोचता है।
तो वो अनगिनत बातें वो वहां पर सोच रहा है। लेकिन शीघ्र ही सारी खुशी चिंता में बदल गई। इस तरफ से तो मैंने सोचा ही नहीं था, यह प्रभा को दूंगा कैसे। सचमुच यह तो बड़ी भारी समस्या है, सबके सामने दूंगा तो अच्छा नहीं लगेगा, अम्मा और भाभी बुरा मानेंगी सो अलग। अब समर जैसे ही खुश होकर घर जा रहा था, ठीक उसी समय उसके सामने में एक दुख का मैटर आ जाता है, और वह यह है कि आखिरकार वह साड़ी जाकर वो देगा कैसे प्रभा को, क्योंकि अगर वो डायरेक्टली प्रभा को दे देता है तो फिर उसकी जो माँ है और उसकी जो भाभी है वह दोनों बुरा मान जाएंगी। हाँ, यो तो हो सकता है कि धोती सीधे अम्मा को जाकर दूं, कहूँगा अम्मा धोती तो तुम्हारे ही लिए लाया हूँ, समझ तो जाएंगी। अभी अभी तो धोती को लेकर इतनी बातें हुई हैं, वे खुद ही दे देंगी। हाँ यह ठीक है। फिर समर सोचता है कि मैं अगर डायरेक्टली प्रभा को दूंगा तो भाभी और अम्मा दोनों बुरा मान जाएगी, इसलिए मैं काम करता हूँ, मैं जाकर अम्मा को दे देता हूँ और अम्मा से कहूँगा कि अम्मा यह साड़ी मैं तुम्हारे लिए लाया हूँ, और वह तो समझ ही जाएगी कि यह मुझे ताना मारने के लिए लाया है, क्योंकि अभी साड़ी को लेकर इतना बड़ा जो है माहौल घर में बन चुका था, तो वह समझ ही जाएगी कि ये मेरे लिए नहीं है, यह प्रभा के लिए है, और वह खुद जाकर प्रभा को दे देगी। दुनिया भर के झंझटों से बच जाऊंगा। हमारे यहाँ भी ज़रा ज़रा सी बातों पर कितनी चकचक होती है, और वे बेचारे भी करे क्या, घर की हालत भी तो ठीक नहीं है। भाई साहब बेचारे सारे दिन हाड़ तोड़ कर जो कमाते हैं वह भी कोई कमाना है, वह तो कहो मकान अपना है, कहीं किराए का होता तो पता चल जाता। तीस तो कम से कम देने ही पड़ते किराए के। कायदे से अपनी पहली कमाई की यह धोती मिलनी तो अम्मा को ही चाहिए, अगर दे दूँ तो सचमुच खुश हो जाए। अब यहाँ पर समर बहुत सारी बातें सोच रहा था कि कैसे वह धोती देगा। फिर उसे ख्याल आता है कि धोती देने के लिए वह सबसे पहले अम्मा को देगा, और अम्मा तो समझ ही जाएगी कि ये मेरे लिए तो लाया नहीं है, ये अपनी पत्नी के लिए लाया है, तो वह खुद जाकर प्रभा को दे देगी। तो यह सब बातें जो है वहाँ पर समर सोच रहा था, और उसी समय वो सोचता है कि यार हमारे घर में भी कितना झंझट होता है, मतलब जब देखो तब चकचक मचती रहती है, जब देखो तब एक आदमी दूसरे से झगड़ा ही करता रहता है। लेकिन बाद में उसे फिर से एक नया ख्याल आता है कि लोग करे भी तो क्या करे, घर की स्थिति ही वैसी है, घर की स्थिति भी तो ठीक नहीं है, इसलिए चकचक होती है। हमारे भाई साहब जो कमाते हैं वह भी कोई कमाना है, यह तो शुक्र है कि यह जो घर है यह हमारा खुद का है, अगर भाड़े का घर होता तो तीस रुपये तो भाड़े के ही हर महीने देने पड़ जाते। लेकिन जैसे ही घर का दरवाज़ा दिखाई दिया तो ये सारी भावनाएं काफूर हो गई। घुसते ही कुंवर ने पूछा, भैया यह क्या लाए हैं? मैंने तो स्वाभाविक रूप से कह दिया, कुछ नहीं, तुम्हारी भाभी की धोती लाया हूँ, उसके पास थी नहीं, और ज़्यादा कुछ न पूछकर वह जहाँ जा रहा था वहाँ चला गया। बंडल मैंने सीधे अम्मा की गोद में डाल दिया। उन्होंने पूछा, क्या है? मैंने स्नेह से कहा, अम्मा तुम्हारे लिए धोती लाया हूँ। और वास्तव में मेरे मन में आया कि अगर इसे अम्मा रखना चाहेंगी तो मैं कुछ नहीं कहूँगा। क्या है, प्रभा के लिए दूसरी लेता आऊँगा। तभी कोने में चटनी पीसती प्रभा दिखाई दे गई। तब लगा नहीं, अम्मा से ज़्यादा ज़रूरत इसे है।
जैसे ही पहला वेतन मिला प्रभा के लिए जरूर ले आऊंगा, यह अम्मा के नाम से ही। तो समर जैसे ही घर का दरवाज़ा खोल के अंदर जाता है तो उसे उसका छोटा भाई कुंवर मिलता है और कुंवर उससे पूछता है कि भैया यह क्या लाए हो? तो वह उसे कह देता है कि यह मैं तुम्हारी भाभी के लिए धोती लाया हूँ। और फिर कुंवर जो है वो निकल जाता है। अब समर जब घर के अंदर में और अंदर आता है तो वह जाकर अम्मा को दे देता है। अम्मा को कहता है कि अम्मा यह धोती मैं तुम्हारे लिए लाया हूँ। और उसी समय जब वह प्रभा को देखता है तो उसे यह लगता है कि नहीं यार, मुझे यह अम्मा को नहीं देना चाहिए था, यह मुझे प्रभा को देना चाहिए था, उसको अम्मा से ज़्यादा ज़रूरत है इस चीज़ की। लेकिन उसने यह भी सोच लिया था कि अब मैंने अगर अम्मा को दे ही दिया है तो अम्मा के लिए ही सही, अगर अम्मा इसको रख भी लेती है तो मैं उससे वापस नहीं मांगूंगा, मैं प्रभा के लिए कोई दूसरी ले आऊँगा। अम्मा बोली, हाँ हमें तो बहुत लाएगा, यूँ क्यों नहीं कहता कि अपनी बहू को लाया है। अम्मा ने मुस्कुराकर कहा। वे बंडल खोलने लगी, बच्ची को गोद में झुलाती भाभी भी देखने के लिए आ खड़ी हुई। अब अम्मा को तो मालूम ही था कि यह मेरे लिए तो लाया नहीं है, लाया तो अपनी पत्नी के लिए है। तो वह कह देती है कि हाँ हमारे लिए तो बहुत लाएगा, यूँ क्यों नहीं कहता कि अपनी बहू को लाया है। और फिर अम्मा मुस्कुरा उठती है और वह बंडल खोलकर देखने लग जाती है। इसी समय भाभी जो है वह भी अपनी बच्ची को लेकर वहाँ पर आ जाती है। और यह गांव घर में पहले हुआ करता था कि देखिए ये कहानी बहुत पुराना है, बहुत पुराना मतलब 1960 1970 ईस्वी का एक कहानी है। तो उस समय जिस टाइप का सोसाइटी था उसी टाइप का सोसाइटी हम लोगों को यहाँ पर दिखाया गया। पहले क्या हुआ करता था कि घर में कोई नई चीज़ बहुत मतलब रेयर कंडीशन पे आती थी। हो सकता है कि एक या दो साल में कोई अपना अपने लिए एक नया साड़ी या फिर अपने लिए कोई नया शर्ट खरीदता होगा। तो जब ऐसा कुछ होता था तो घर में सब उसे देखने के लिए आते थे और यह आज भी हमारे गांव में होता है। तो वही वहाँ पर हुआ कि जब अम्मा उस साड़ी को देखने लगी तो उसी समय भाभी भी देखने के लिए आ गई, जो कि गांव का रीति रिवाज है, यह गांव में होता ही है। धोती तो बड़ी अच्छी है, अम्मा और भाभी दोनों के मुख से निकला। तभी कुंवर भी आकर खड़ा हो गया और थोड़ी देख कर बोला, भाभी के लिए लाए हैं। फिर जब अम्मा उस धोती को देख रही थी तो कहती थी कि धोती तो बहुत अच्छी है। और उसी समय कुंवर वहां पर आ जाता है और कहता है कि ये तो भाभी के लिए लाए हैं। हाँ हाँ, उतना क्या हमें समझते नहीं हैं। अम्मा ने इस तरह कहा जैसे यह इस बात को वह पिछले जन्म में भी जानती थी। फिर अम्मा कहती है, हाँ हाँ, हम क्या नहीं जानते हैं? नहीं, अभी दरवाजे पर कहे जो रहे थे। अपनी बात को और भी सच बताने के लिए कुंवर ने कहा। फिर जब अम्मा कहती है कि हाँ हाँ, हमें तो पता ही था कि अपनी बहू के लिए लाया है, और उस पर कुंवर कह देता है कि नहीं नहीं, अभी तो हम मुझे दरवाजे पर बताया कि भाभी के लिए लाए हैं। तो उस पर अम्मा की प्रसन्नता जो है वह एकदम गुप्त हो गई।
मैंने तेज आंखों से कुंवर को घूरा, लेकिन अंधेरे के कारण या तो उसने देखा नहीं या अम्मा को कहीं मेरे खिलाफ भड़काने में उसे अच्छा लगा। फिर जब कुंवर ने अम्मा को कह दिया कि भैया ने मुझे बताया है कि यह मैं भाभी के लिए लाया हूँ, तो अम्मा थोड़ी सी निराश हो गई। क्यों निराश हो गई? क्योंकि यहाँ पर उसने आकर अम्मा से डायरेक्टली कहा था कि अम्मा ये मैं तुम्हारे लिए लाया हूँ। तो भले ही अम्मा ने मजाक में ही सही, लेकिन उन्हें कुछ हद तक लगा था कि शायद यह मेरे लिए लाया होगा। लेकिन जब उन्हें यह पता चला कि समर ने पहले ही दरवाजे पर कह दिया था कि यह तो मैं अपनी पत्नी के लिए लाया हूँ, यह तो मैं कुंवर की भाभी के लिए लाया हूँ, तो उन्हें थोड़ा दुख हुआ कि मेरे बेटे ने मेरे से झूठ क्यों कहा। जब वो अपनी पत्नी के लिए लाया है तो फिर मुझे क्यों कह रहा था कि मैंने तुम्हारे लिए लाया है। और जब यह हुआ तो समर ने कुंवर को तेज आंखों से घूरा, लेकिन अंधेरे के कारण या तो कुंवर उसे नहीं देख पाया या अम्मा को उसके खिलाफ भड़काने में उसे अच्छा लगा। रस्म अदायगी के तौर पर थोड़ी देर धोती को उलट पुलट देख चुकने के बाद अम्मा ने उसे समेट कर मेरी ओर बढ़ा दिया, ले। फिर अम्मा ने साड़ी को थोड़ा बहुत देख लेने के बाद समर को दे दिया और कहा, ले तुम ही रख लो अम्मा, मैं क्या करूं। मुझे अपनी और कुंवर दोनों के ऊपर गुस्सा आ रहा था। बात जबान पर आते आते ही रुक गई, तुम ही दे देना, लेकिन चुप रहा। अब जब अम्मा उस साड़ी को दे रही थी समर को, तो समर कहता कि तुम ही रख लो अम्मा, मैं क्या करूंगा। और उसे उस समय अपने ऊपर और कुंवर दोनों के ऊपर में गुस्सा आ रहा था कि उसने कुंवर को क्यों बताया कि यह साड़ी वह अपनी पत्नी के लिए लाया है और कुंवर ने क्यों बताया कि यह साड़ी वह उसकी भाभी के लिए लाया था। बात जबान पर आते आते ही रुक गई कि तुम ही दे देना, लेकिन चुप रहा। और समर चाहता था कि वह अम्मा को कहे कि तुम ही इसे जाकर प्रभा को दे देना, लेकिन वह चुप रह गया। जिसके लिए लाया है उसे तू खुद ही क्यों नहीं दे देता, मेरा नाम क्यों लगा रखा है। इस बार अम्मा ने इतने कटु शब्दों में कहा कि धोती मुझे ले लेनी पड़ी। चुपचाप उठकर ऊपर चारपाई पर डाल आया। सारा उत्साह और आनंद समाप्त हो गया। फिर अम्मा कहती है कि जिसके लिए लाया है उसे खुद क्यों नहीं दे देता, मेरा नाम क्यों लगा रखा है। और इस बार जो अम्मा है उसने इसे बहुत सीरियस भरे टोन में कहा था, इसीलिए समर जो है यह सुनकर बहुत दुखी हो जाता है और वो ऊपर चारपाई पर जाकर उसको रख आता है और उसकी जो सारी उत्साह और आनंद थी वो वहीं पर समाप्त हो जाती है। और उसी दिन खाना खाते भाई साहब को मैंने सूचना दे दी, भाई साहब मैंने सोचा है कि थर्ड ईयर में एडमिशन ले ही लूँ। मैं डर रहा था कि कहीं कोई कांड ना उठ खड़ा हो इस पर। फिर जब खाना खा रहे थे वह सब, तो उस समय समर ने अपने भाई साहब से कहा कि भाई साहब मैं सोच रहा हूँ कि थर्ड ईयर में एडमिशन ले ही लूँ, लेकिन वह बहुत ज़्यादा घबरा रहा था यह कहते वक्त कि कहीं कोई कांड ना उठ खड़ा हो इस बात पर। भाई साहब का कौर चबाता मुंह रुक गया। कुछ देर मुझे इस तरह देखते रहे जैसे पहचानते ना हो। फिर पूछा, बाबूजी से पूछ लिया? फिर भाई साहब जो हैं उनका वो जो खा रहे थे उनका खाना रुक जाता है और फिर वह थोड़े देर तक चुप रहकर समर से कहते हैं कि बाबूजी से कह दिया।
आप कहेंगे तो वे आसानी से मान लेंगे। जब वे नाराज़ नहीं हुए तो मैंने अपनी बात ज़रा हिम्मत के साथ सामने रखी। भाई साहब, बात यह है कि जब तक कोई डिग्री ना हो तो नौकरी भी ढंग की ही नहीं मिलती। बड़े बड़े बीए एमए तक यूं ही घूमते हैं। फिर जब पूछते हैं समर के भाई साहब उससे कि तुमने क्या बाबूजी से कह दिया है, तो उस पर समर कहता है कि आप अगर कहेंगे तो और अच्छा रहेगा। और जब वह यह देखता है कि समर की इस बात पर उसके भाई साहब नाराज़ नहीं हुए हैं तो वह उसके अंदर में और हिम्मत आती है और वह कहता है कि भाई साहब, बात तो यह है कि जब तक कोई ढंग की डिग्री ना हो तब तक कोई ढंग का नौकरी भी नहीं मिलता है। बड़े बड़े बी ए एम ए तक यूँ ही घूम रहे हैं। आहत स्वर में भाई साहब ने कहा, सो तो ठीक है, लेकिन उस डिग्री के लिए खर्चा भी तो चाहिए। बीए की पढ़ाई का खर्चा है, मुझे भी तो अमर पास होता नहीं लगता। फिर उसके जो भाई साहब हैं वह थोड़े चिंतित होकर कहते कि वो तो ठीक है कि जो ठीक से पढ़ाई नहीं करते, जिनके पास ढंग की डिग्री नहीं है, उन्हें ढंग के नौकरी नहीं मिलती, लेकिन बीए का पढ़ाई का खर्चा है, मुझे तो अमर भी पास होता नहीं लगता। फिर उन्होंने घर की वास्तविक हालत बताते हुए कहा कि ठीक है, तुम पढ़ना चाहते हो और यह बात सच भी है, लेकिन घर की भी तो हालत देखो, और मुझे तो अमर भी पास होता नहीं लग रहा है। मतलब उन्होंने डायरेक्टली घर के फाइनेंशियल कंडीशन को दिखाते हुए यहाँ पर कह दिया। इस बार कुछ दृढ़ स्वर से मैंने कहा, बीए की पढ़ाई का खर्चा तो निकाल लूंगा अपना, उसके बारे में आपको चिंता की बात नहीं होगी। नौकरी की बात मेरे मुंह तक आ आकर रह गई। फिर जब समर के भाई साहब ने कहा कि बीए में भी तो खर्चा लगता है, तब ना जाकर एमए करोगे, तो उसी समय समर के मुंह से निकल गया कि बीए की तो खर्चा मैं खुद देख लूंगा। और उसने ऐसा क्यों कहा? क्योंकि अब उसकी नौकरी लग गई थी, जिसकी वजह से वह आराम से बीए का खर्चा दे सकता था। लेकिन उसका यह मन था कि वह नौकरी की बात अपने घर वालों से पहले अपनी पत्नी को बताए, इसलिए उसने बात को अपने मुंह में ही रखी और आगे और कुछ नहीं बोला। लेकिन भाई तुम अकेले ही तो नहीं हो, और भी तो लोग हैं ना। उनका इशारा स्पष्ट ही प्रभा की ओर था। फिर वह कहते हैं कि ठीक है, तुम अकेले ही तो नहीं हो जिन्हें बीए करना है, और भी तो लोग हैं। और वह प्रभा के बारे में कह रहे थे। प्रभा भी जो है वह भी बीए करना चाहती थी। वह सब मैं देख लूँगा भाई साहब, मैंने हट और खुशामद से कहा, बस आप बाबूजी से कहलवा दीजिए ज़रा। फिर वह कहता है कि ठीक है, मैं देख लूँगा प्रभा का वह जो कुछ भी मैटर है, लेकिन आप बाबूजी से कहलवा दीजिएगा ज़रा। अब तुम्हें जो दिखे सो करो, मैं तो बाबूजी से नहीं कहता, उनका दिमाग यूं ही ठीक नहीं रहता। भाई साहब नाराज़ होकर चुप हो गए, मगर अभी बाबूजी के गुस्से को तो मुझे भुगतना था। शीघ्र ही वह क्षण भी आ गया। फिर समर के भाई कह देते हैं कि तुम ही जाकर बाबूजी से कह दो, मैं तो नहीं कहने वाला हूँ, उनका दिमाग अभी यूं ही ठीक नहीं रहता है। और इस पर समर भी सोचता है कि ठीक ही तो कह रहे हैं, बाबूजी इस बात पर नाराज़ हो ही जाएंगे और उनका जो गुस्सा है वो तो मुझे भुगतना ही पड़ेगा। शीघ्र वह भी क्षण आएगा जब बाबूजी अपना गुस्सा मुझ पर निकालेंगे।
अब यहाँ पर सीन चेंज होता है और हम समर और प्रभा के पास जाते हैं। धोती पर प्रभा नाराज भी हुई और खुश भी, गंभीरता से बोली, बड़ी लाए धोती, अम्मा को तो नाराज कर दिया। फिर जब प्रभा वह धोती देखती है तो वह उस पर नाराज भी होती है और खुश भी होती है और गंभीरता से बोलती है कि बड़ी लाए धोती, अम्मा को तो नाराज कर दिया। तुम बताओ करता क्या, मेरा कसूर हो तो मुझको कहो। मैंने ईमानदारी से कहा, मैं तो तैयार था कि अगर इसे वे ले लेती तो मैं तुम्हें दूसरी ला देता। फिर समर कहता है कि हाँ मैंने अम्मा को नाराज तो कर दिया, लेकिन मैं तुम ही बताओ मैं क्या करता, अगर मेरा कोई कसूर है तो मुझे कहो। मैंने तो सोच ही रखा था कि अगर अम्मा इसे रख लेती है तो मैं तुम्हारे लिए दूसरी ला दूंगा। ओहो, बड़े रईस हो गए हो, क्या बात है, कहीं रुपये पड़े मिल गए क्या? प्रभा ने आंखें नचाकर दुलार से पूछा। फिर प्रभा पूछती है कि तुम तो बड़े रईस हो गए हो, क्या बात है, कहीं पे कोई रुपया मिल गया है क्या? मैंने प्रयत्न पूर्वक जैसे कोई बहुत ही साधारण सी बात हो लापरवाही से कहा, मुझे नौकरी मिल गई है ना। फिर समर कह देता है, लापरवाही के स्वर में ही कह देता है कि मुझे तो नौकरी मिल गई है ना, हैं सच? प्रभा उछल पड़ी, उसकी आंखें आश्चर्य, प्रसन्नता और उत्सुकता से फैल गई। तुम तो बड़े वैसे हो जी, चुपचाप बैठे हैं, बताया तक नहीं, कैसे धीरे से कह रहे हैं जैसे कुछ हुआ ही नहीं। फिर प्रभा जो है वह उछल पड़ती है और उसके जो आंखें में आश्चर्य, प्रसन्नता और उत्सुकता की भावना थी, वो तो कहते कि तुम तो बड़े वैसे हो यार, चुपचाप बैठे हुए हो यहाँ पर, अभी तक बताया ही नहीं, कैसे धीरे से कह रहे हैं जैसे कुछ हुआ ही नहीं। मतलब तुम तो ऐसे कह रहे हो कि नौकरी मिल गई कि जैसे कुछ हुआ ही नहीं है। अरे भाई इतनी बड़ी बात है, तुम तो, तुम्हें तो पहले बताना चाहिए था। खुशी प्रभा के रोम रोम से फूट पड़ी। मुझे उसकी उत्सुकता, बेचैनी बड़ी अच्छी लगी। फिर भी बनावटी लापरवाही से कहा, हाँ उसमें ऐसा था भी क्या, बता ही देता। फिर प्रभा की खुशी और उत्सुकता देखकर समर को बहुत अच्छा लगा। फिर भी उसने बनावटी लापरवाही से कहा, हाँ उसमें ऐसा था भी क्या, बता ही देता। मतलब नौकरी में था भी क्या, मैं तुम्हें वैसे भी बता ही देता। खुशी प्रभा के रोम रोम से फूट पड़ रही थी। फूलों की खिली डाली जैसे उसकी खुशी देखकर मुझे लगा सचमुच कितनी बड़ी घटना हो गई है। और तब मैंने आवेश में उसे बाहों में बांध लिया और चुंबनों से उसका मुंह छा दिया। हाँ प्रभा, मैं तुम्हें तंग कर रहा था, नहीं तो यही फिक्र थी कि आगे पढ़ भी पाऊंगा या नहीं। अब जब प्रभा यह बात सुनती है तो वह बहुत ज़्यादा खुश होती है और फूलों की खिली डाली जैसे उसकी खुशी को देखकर समर को भी लगता है कि भाई कितनी बड़ी घटना हो गई है। और फिर वह प्रभा से कहता है कि हाँ प्रभा, मैं तुम्हें तंग कर रहा था, नहीं तो यही फिक्र थी कि आगे पढ़ भी पाऊंगा यही। मतलब यहाँ अभी तक जो समर ने नहीं कहा कि मेरी नौकरी लग गई है, वह सब कुछ वह तंग करना चाहता था प्रभा को, इसलिए उसने नहीं कहा था। प्रभा को जब सांस आई तो पूछा, है कितने की?
बस यही मत पूछो, यो समझो कि पढ़ने लायक खर्चा निकल आएगा। अगर यह चलती चली जाए तो कम से कम एमए तो कर ही लूँगा। मैं दूर भविष्य में जाकर खो गया। फिर जब प्रभा पूछती है कि नौकरी है कितने की, तो उस पर समर कहता है बस यही मत पूछो, यो समझो कि इतनी है कि पढ़ाई लिखाई निकल जाएगी, अगर ऐसे ही चलती रहे तो मैं एमए तो कर ही लूँगा। बेचैनी से उसने मेरे दोनों कंधे झकझोर कर कहा, तब भी है कितनी की यह तो बताओ। फिर भी प्रभा जानना चाहती थी और पूछती है कि तब भी कितने की है यह यह तो बताओ। और उसकी झुंझलाहट मेरे भीतर गुदगुदी पैदा करने लगी। मैं आराम से उसकी गोद में लेट गया और बाह के नीचे आती हुई उसकी चोटी से खेलता रहा, जैसे उसकी बात ही ना सुनी हो। अपने ही आत्म प्रवाह में मैं बोलता रहा, बस सबसे पहला काम यह करूँगा कि कॉलेज में नाम लिखाऊँगा, बाद में फीस माफ़ करा लूँगा, जैसे तैसे तुम्हारे लिए खूब कपड़े बनवाऊँगा, दो धोतियाँ, ब्लाउज, कोट जाड़ों के लिए। फिर जब समर देखता है कि प्रभा जो है वह इतनी खुश है तो उसे और भी खुशी होती है और वह प्रभा की गोद में लेट जाता है और प्रभा से कहता है कि बस मेरी नौकरी लग जाए, उसके बाद मैं सबसे पहला काम यह करूँगा कि मैं कॉलेज में नाम लिखाऊँगा और उसके बाद फीस माफ़ करवाऊँगा और फिर तुम्हारे लिए बहुत सारे कपड़े बनवाऊँगा, दो धोतियाँ, ब्लाउज, कोट जाड़ों के लिए। जो हम पूछ रहे हैं सो बताएंगे नहीं और दुनिया भर की बेकार की बातें किए चले जा रहे हैं। वह और भी ज़्यादा झुंझलाती जा रही थी। उसने मेरा हाथ पकड़ रखा था, मेरी उंगली लेकर अपने दांतों के नीचे दबाते हुए बोली, अच्छा अब तो बताओगे? दांत का दबाव बढ़ता गया। फिर प्रभा जो है वह नाराज़ हो जाती है और पूछती है कि जो हम पूछ रहे हैं वह तो तुम बता नहीं रहे हो और दुनिया भर की बेकार की बातें किए चले जा रहे हो। और वह और भी ज़्यादा झुंझला जाती है और वही झुंझलाहट और शरारत के अंदर में वह क्या करती है कि समर की उंगली लेकर अपने दांतों के बीच में रखकर उसे काटने लग जाती है और धीरे धीरे वह जो दबाव है वह बढ़ता जाता है। और देखो, घर से एक पैसे की चीज़ लेने की ज़रूरत नहीं है, जिस भी चीज़ की ज़रूरत होगी खुद ही ले आया करेंगे, मैंने कहना जारी रखा। अब जब उसकी उंगली प्रभा के मुंह में थी और वह उसे चबाती जा रही थी, तब समर कहता है कि और देखो, घर से एक भी पैसा लेने की ज़रूरत नहीं है, जिस भी चीज़ की ज़रूरत होगी खुद ही ले आया करेंगे। और वह कहना जारी रखता है, बताओ बताओ। दांत का उंगली में गड़ना बढ़ता जा रहा था और प्रभा जो है और जोर जोर से दांत करा रही थी और कहती है बताओ बताओ, इस अरे छोड़ो, अब क्या उंगली ही काट डालेगी। इस बार मैं दर्द से कराह उठा। अब जो है वह बहुत ज़ोर से काट देती है और इस पर समर कहता है कि अरे छोड़ो, अब क्या उंगली ही काट डालोगी, तो फिर बताते क्यों नहीं हो। वह अपना हरकत पर अपराधी और खिसियानी निगाहों से मुझे देखती रही। उंगली पर दांत के निशानों को देखकर मैं चिढ़ उठा और धमाके से घूंसा पीठ पर रख दिया। अगर रोकता नहीं तो उंगली ही काट लेती, बेवकूफ़।
फिर लगा कि कहीं नाराज़ ना हो जाए। फिर जब वह उंगली उसके मुख से बाहर निकालता है तो प्रभा कहती है कि तो फिर बताते क्यों नहीं हो? और उसके बाद वह जब उंगली पर देखता है कि उसके उंगली पर सारे दांतों का निशान जो है वह आ चुका है, तो वह प्रभा की पीठ पर एक घूंसा दे देता है और कहता है कि अगर रोकता नहीं तो उंगली ही काट लेती, बेवकूफ़। फिर लगा कहीं नाराज़ ना हो जाए। अपने बच्चों जैसे लड़ने पर हंसी आ रही थी, उसे दबाकर सारी बात को मजाक बनाकर बोला, तीन बच्चों की माँ बनने लायक हो गई हो और अपने को अभी तक बच्ची ही समझती है, दांत भी चूहिया जैसे तेज कर रखे हैं। फिर जब समर उसके मुख से उंगली निकालता है और उसके पीठ पर एक घुसा दे देता है तो उसके बाद वह कहता है कि कि तीन बच्चों की माँ बनने लायक हो गई हो और अपने को अभी तक बच्ची ही समझती है और दांत भी तो देखो कैसे चूहिया जैसे तेज करके रखे हैं। वह रूठ गई और ज़ोर से मेरा सिर उठाकर ज़मीन पर रखकर बोली, एक तो इस ढाई मन बोझ को गोद में रखे रहो और ऊपर से पिटो। उसकी मुस्कुराहट बिखर पड़ रही थी। मुझे डर था कहीं ज़ोर से ना लग गया हो। फिर प्रभा जो है वह थोड़ी सी नाराज़ हो जाती है, मतलब यहाँ पर नाराज़गी नहीं है, बस जो पति पत्नी के बीच में जो वैवाहिक जीवन होता है उसमें जो खिलखिलाहट और जो खुशी होती है ये वही चीज़ है। तो उसी पर प्रभा जो है वह थोड़ी सी रूठ जाती है और समर का जो माथा है वह ज़मीन पर रख देती है और बोलती है कि एक दो इस ढाई मन बोझ को गोद में रखे रहो और ऊपर से पिटो। मतलब एक तो इस बड़े से माथे को जिसमें इतना सारा कुछ भरा हुआ है उसको हमेशा अपने गोद में रखे रहो और ऊपर से पिटो भी। उसकी मुस्कुराहट बिखर पड़ रही थी, मुझे डर था कहीं जोर से ना लग गया हो। मैं फौरन ही सुलह कर ली। अच्छा अच्छा भाई बता रहे हैं, मगर पहले हमें सिर रख लेने दो। और फिर मैंने बड़े ठाठ से सिर गोद में रख कर सारी बात बता दी। फिर जो दोनों में जो है जो खींचातानी हो गई थी, जो कि खुशी वाली ही खींचातानी थी, उसके बाद समर कहता है कि हाँ हाँ मैं बता रहा हूँ, लेकिन मुझे पहले अपना सिर गोद में तो रख लेने दो। और उसके बाद समर जो है वो सिर गोद में रख लेता है। उस रात बड़ी देर हम लोग बातें करते रहे। मेरी कल्पना को तो पंख लग गए थे। बार बार और ठहर ठहर कर मैंने अपने सपनों का वर्णन करता था। यह तो तय ही था कि एमए अगर अच्छे डिवीज़न से कर लिया तो कहीं ना कहीं प्रोफेसर हो जाऊंगा। तुम्हारी मौज है, मैं उससे कहने लगा। पढ़ने लिखने के नाम पर काला अक्षर भैंस बराबर और आगे जाकर प्रोफेसरनी कहलाओगी। ज़रा कोई प्रोफेसरनी की सूरत तो देखो आकर। और उस रात जो है वह लोग बड़ी देर तक बातें करते रहे, मतलब बहुत देर तक वह दोनों बातें करते रहे, तरह तरह की बातें, मतलब फ्यूचर में क्या करेंगे, अब अभी घर के क्या हालात हैं, तरह तरह की बात कर रहे थे। और उसी पर समर प्रभा से कहता कि तुम्हारी तो मौज है, पढ़ने लिखने के नाम पर काला अक्षर भैंस बराबर और आगे जाकर प्रोफेसरनी कहलाओगी, जरा कोई प्रोफेसरनी की सूरत तो देखो आकर। प्रभा नाराज हो गई। तब ठीक है, कोई पढ़ी लिखी ले आना, लड़कियों को भी तो पढ़ाओगे, उन्हीं में से किसी को छांट लेना।
फिर प्रभा नाराज़ हो जाती है और वह कहती है कि ठीक है तो फिर किसी दूसरे पढ़ी लिखी को ले आना, मतलब तुम मुझे अनपढ़ समझते हो तो किसी पढ़ी लिखी को ले आकर उससे शादी कर लेना, बाकी लड़कियों भी तो पढ़ती हैं तो उन्हीं में से किसी को छांट लेना, और अपनी लड़की को जो पढ़ा लेंगे, मैंने खुशामद से कहा। और फिर वह कहती कि और अपनी लड़की को जो पढ़ा लेंगे, समर थोड़े से मुस्कुराहट में कहता है। गुस्सा भूल कर प्रभा बोली, हाँ यह तो अभी से कह देती हूँ, बाद में तुम ही ची चपड़ करो, मैं कॉलेज जरूर ज्वाइन करूँगी। फिर जब समर कहता है कि मैं अपनी लड़की को पढ़ा लूँगा, इसका मतलब है वह कहता है कि मैं अपनी प्रभा को पढ़ा लूँगा। और उसी पर प्रभा कहती है, हाँ यह तो अभी से कह देती हूँ कि बाद में तुम ची चपड़ करो, मैं कॉलेज जरूर ज्वाइन करूँगी। अरे जो चाहो सो कर लेना प्रभा, तुम घर की रानी होगी, कौन तुम्हें रोकने वाला होगा। फिर मैं सपनों में खो गया। और देखो हमारी एक अच्छी सी लाइब्रेरी जरूर होगी, उसमें नई सी नई किताबें लाकर रखेंगे, दो तीन पत्रिकाएं मंगाया करेंगे। फिर वो तरह तरह की बातें करती है। जब प्रभा कहती है कि तुम अभी से सुन लो, मैं तो कॉलेज जरूर ज्वाइन करूंगी, तो उसी पर समर कहता है कि अरे जो चाहे करना, तुम तो घर की रानी होगी, कौन तुम्हें रोकने वाला होगा फिर। और फिर वह सपने में खो जाते हैं। और देखो हमारी एक अच्छी सी लाइब्रेरी जरूर होगी, उसमें नई सी नई किताबें लाकर रखेंगे, दो तीन पत्रिकाएं मंगाया करेंगे। लेकिन रेडियो के बिना तो घर सूना सूना लगेगा, प्रभा बोली। नहीं घर सूना क्यों लगेगा, मैंने दुष्टता से कहा, उसका भी इंतजाम कर लेंगे पहले ही, चलता फिरता रे, रेडियो तब तक तो घर में घूमने लगेगा। प्रभा जब कहती है कि इतना तो कर लेंगे, इतना सजा लेंगे, लेकिन रेडियो तो रहेगा नहीं तो फिर अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि उस ज़माने में रेडियो ही हुआ करता था, टीवी तो मतलब गिने चुने लोगों के घर में हुआ करता था। तो उसी पर समर हंसते हुए कहता है कि उसकी तुम चिंता क्यों करते हो, हम चलते फिरते रेडियो तब तक इंतज़ाम कर लेंगे। प्रभा लजाकर लाल हो उठी और उस समय तो कुछ भी होना कठिन नहीं लग रहा था। प्रभा की मांसल बाह पर सिर रखे मुझे संसार की बड़ी सी बड़ी मुसीबत छोटी लग रही थी और उस पर प्रभा लजा जाती है। और उस समय समर को कुछ भी कठिन नहीं लग रहा था। प्रभा के गोद में जब वो सिर रखे था तो उसे संसार की बड़ी से बड़ी मुसीबत छोटी लग रही थी। लगता था मैं हर बाधा को जीत सकने का सामर्थ्य रखता हूँ। मैं एक योजना रखता तो प्रभा उसमें सुधार करती और प्रभा जो कुछ बताती उसमें मैं मीन मेख निकालता। फिर वह दोनों एक दूसरे से फ्यूचर को लेके बहुत तरीके की बातें कर रहे थे कि फ्यूचर में चल के क्या करेंगे। कभी एक समर उसको सलाह देता तो कभी प्रभा उसको सलाह देती थी। उस रात बगीचे के फूलों से लेकर बंगले के फाटक पर लगने वाले अपने नाम की प्लेट तक हर विषय पर हम लोगों ने बात की। बीच बीच में जब भी ध्यान आ जाता कि ये बातें कितनी निराधार हैं या कोई इस बात की याद दिला देता तो खुद ही कहते, सूत ना कपास और हम लोग भी जाने कहाँ कहाँ कि कुलाबे मिला रहे हैं। तो उस रात वह बहुत तरीके तरीके की बातें सोच रहे थे कि उनका घर कैसा होगा, उनके घर के सामने में किस तरीके के फूल लगे होंगे, घर के ऊपर में जो नेम प्लेट होती है वह किस तरीके की होगी। लेकिन फिर उन्हें ख्याल आता था कि सूत ना कपास और हम लोग भी जाने कहाँ कहाँ के कुलाबे मिला रहे हैं। मतलब पैसे तो है नहीं, लेकिन इतने बड़े बड़े सपने देखने चले हैं। थोड़ी देर चुप रहते, लेकिन फिर नए सिरे से बातें निकलती। हाँ, सारी बातें यूं ही आकर समाप्त होती, बस बीच की ही यो थोड़ी सी कठिनाई और मुसीबतें हैं, इसके बाद तो बेड़ा पार ही समझो। इन्हें ही ज़रा हिम्मत से सह ले, फिर तो प्रभा मैं तुम्हें रानी बना दूंगा, रानी। फिर समर तरह तरह की बातें करता है कि बस अभी थोड़ी दिनों की ही मुश्किलें की बात है, एक बार इन सबको सह के हम अगर अपना एक जीवन सुरक्षित कर लेते हैं, अपने लिए एक अच्छा जीवन बना लेते हैं, तो मैं तो तुम्हें कह देता हूँ प्रभा, मैं तुम्हें रानी बना कर रखूँगा, रानी। और जब बदले में वह संसार की सारी कठिनाइयों को चुपचाप सह लेने का आश्वासन देती तो मैं कृतज्ञता और विश्वास में गदगद हो आता। जब मुझे याद आया कि अपने इन सारे नक्शों में हमने अपने घर वालों को तो शामिल ही नहीं किया, तो बोला मैं एक भाई को अपने साथ रखकर पढ़ाऊंगा, अमर को नहीं, वह तो बदतमीज़ है, कुंवर सीधा है, वह रह भी लेगा। घर छोड़कर अम्मा बाबूजी तो हमारे साथ क्या रहेंगे, हाँ कभी-कभी आया जरूर करेंगे, भाई साहब का भी बोझ कुछ हल्का हो जाएगा। प्रभा कुछ नहीं बोली। फिर जब वो तरह तरह की बातें कर रहे थे तो उस समय उन्हें ख्याल आया कि हमने अपने फ्यूचर में सबको तो रख लिया लेकिन घर वालों को तो रखा ही नहीं। तो उस पर समर कहता है कि मैं दोनों भाई में से एक भाई को मैं अपने पास रख लूँगा, अमर को नहीं रखूँगा, वह बहुत बदतमीज़ है, कुंवर को रखूँगा, वह रह भी लेगा। और अम्मा और बाबूजी तो घर छोड़कर हमारे साथ रहेंगे नहीं, तो वह भी कभी-कभी आया जरूर करेंगे और भाई साहब का भी जो कुछ बोझ है वह हल्का हो जाएगा। उस रात हृदय की कल्पना उन्मुक्त थी और होठों के स्वप्न गीत बनकर फूट पड़ना चाहते थे। उस रात हम दोनों की आत्माएं एकाकार होकर सतरंगे पुल जैसे बन गई थी, जैसे इस वर्तमान में से उठाकर हमें भविष्य के सुनहले संसार में ले जाएगा। अब उस रात उन दोनों की जो कल्पना थी वो उन्मुक्त थी और होठों के स्वप्न गीत बनकर फूट पड़ना चाहते थे। मतलब उस रात उन दोनों के लिए शायद इस कहानी में इस रात के बाद उन दोनों के लिए और खुशी भरी रात आती भी नहीं है, क्योंकि इसके बाद sara akash में जो होता है उसके बाद जब आप पूरा इसको पढ़ लेंगे तो आपको यही मालूम चलेगा कि शायद समर और प्रभा की यह एक पहली रात है जब वह दोनों खुश हैं और यही वह अंतिम रात है जब वह दोनों खुश हैं।
क्योंकि इसके बाद जो होता है वह खुशी वाला तो बिल्कुल भी नहीं है। तो उन दोनों को उस रात ऐसा लग रहा था कि जैसे हम दोनों की आत्माएं एकाकार होकर सतरंगे पुल जैसी बन गई थी, जो इस वर्तमान से उठाकर हमें भविष्य के सुनहरे संसार में ले जाएगा। फिर समर यह कहता है कि उस रात मुझे ऐसा लग रहा था कि हम दोनों की जो आत्माएं हैं वह ऐसा बन गई है कि अगर यह दोनों आत्माएं आपस में मिल जाए तो यह एक पुल की तरह काम कर सकती है। जैसे पुल जमीन के एक छोर को जमीन के दूसरे छोर से जोड़ देता है, ठीक उसी तरीके से हम दोनों के आत्माओं से बना हुआ यह जो पुल है यह हमें जीवन के इस वर्तमान स्थिति से ले जाकर यह जो सुनहरा भविष्य है उसमें ले जाएगा। हम लोग हाथ में हाथ झुलाते हुए उस पर चलते अपने को साफ देख रहे थे। उस दिन सारा आकाश रोशनी के फूलों से दीप दीप कर रहा था और समर यह सब कुछ सोच रहा था कि उसका एक ब्राइट फ्यूचर होगा, वह ब्राइट फ्यूचर में क्या-क्या करेगा, वह और प्रभा एक दूसरे का हाथ पकड़ के एक दूसरे का साथ देंगे। और उस रात सारा आकाश रोशनी के फूलों से दीप दीप कर रहा था। यह एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, यह लाइन आपके एग्जाम में आ सकता है। तो यह जो लाइन है यह एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। क्यों इंपॉर्टेंट लाइन है? क्योंकि ये लाइन का दोबारा इस पे मेंशन यहां पर किया गया है। जब वहां पर हम देखते हैं कि जब वहां पर समर जो है वह शादी से परेशान होकर रात को छत पर सोने के लिए चला जाता है, तो वह उस दिन भी कहता है कि सारा आकाश जो है वह जगमगा रहा था, और उसके बाद वह आज कहता है कि सारा आकाश रोशनी के फूलों से दीप दीप कर रहा था। तो यह एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। मतलब उस दिन उनकी जो खुशी थी वह बहुत एक्स्ट्रा थी, और यह खुशी प्रभा की नहीं, यह खुशी समर की है। और जैसे कि मैंने आपको कहा कि समर अभी जिस फेज से गुजर रहा है उसमें एक बार में बहुत ज़्यादा खुश हो जाना, एक बार में बहुत ज़्यादा दुखी हो जाना, यह चीज़ चलता रहता है। और वही यहाँ पर हो रहा है कि समर अभी इतना खुश है कि वह प्रभा के साथ रहकर अभी अपना सारा दुख भूल चुका है। निश्चय किया कि कल रविवार है, मैं जाकर काम देख आऊं, समझ लूं और तब घर वालों को किसी तरह बता दिया जाए। लेकिन यह साफ कह दूंगा कि नौकरी दिवाकर ने इस शर्त पर दिलाई है कि आगे पढ़ूंगा। जब हम लोग सोए तो फिर ध्यान आया कि जिसने नौकरी दिलाई है उसके बारे में तो मैंने प्रभा से कोई बात ही नहीं की। शिरीष बाई की भी बात तो प्रभा को बतानी है। फिर समर ने निश्चय किया कि कल तो रविवार है, कल मैं जाकर वहाँ पर काम देख आता हूँ कि काम क्या करना है, कैसे करना है, उसके बाद आकर घर वालों को बता दूंगा और मैं उन्हें साफ-साफ कह दूंगा कि नौकरी दिवाकर ने इसी शर्त पर दिलाई है कि मैं आगे पढ़ूंगा। और जब वह दोनों सो रहे थे तो उसे दिवाकर का ख्याल आया और उसने यह सोचा कि मैंने दिवाकर और शिरीष भाई साहब के बारे में तो प्रभा को बताया ही नहीं।
सुबह उठते ही मैंने कहा, प्रभा, एक दिन तुम्हें दिवाकर के यहाँ जरूर चलना है, वह काफ़ी दफ़ा कह चुका है। मैंने तब उसे उस दिन की सिनेमा हॉल वाली बात बताई, कैसे तब मैंने कहा था कि वह तो अपने घर गई है, किरण की भी बात बताई। फिर वह प्रभा से कहता है कि प्रभा, तुम्हें दिवाकर के यहाँ चलना होगा, वह बहुत दिन से मुझे यह बात कह रहा है। प्रभा किरण के सामने होने की कल्पना से सकुचा उठी और समर ने किरण के बारे में भी प्रभा से कहा था। और जब प्रभा ने सोचा कि उसे किरण के सामने होना होगा तो वह थोड़ी सी घबरा गई। बोली, देखो मैं कैसे चल सकती हूँ, घर पर तो तुम देख ही रहे हो, तुम हमारे साथ चलोगी, घर का तो वह सब चलता ही रहता है, और खैर इस पर अभी से सिरदर्द करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ चलेंगे जल्दी ही, शिरीष भाई साहब की बहन से भी मिल आना एक दिन। फिर जब प्रभा घबरा जाती कि मैं कैसे मिलूंगी उससे, मुझे तो घर पर काम है, तो समर कहता है कि तुम हमारे साथ चलोगी, घर का तो वह सब चलता ही रहता है, और खैर इस पर अभी से सिर दर्द लेने की ज़रूरत नहीं है। हाँ चलेंगे जल्दी ही, शिरीष भाई साहब की बहन से भी मिल लेना। कौन? उसने चकित भाव से पूछा। और मैं देर तक उसे शिरीष भाई साहब के बारे में बताता रहा, एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज से लेकर अब तक की सारी बातें उसे बता दी। और फिर जब शिरीष भाई साहब के बारे में एक समर ने कहा तो प्रभा नहीं जानती थी कि शिरीष भाई साहब कौन है, तो उस पर प्रभा पूछती है कि तुम किसके बारे में कह रहे हो, तो उसी समय समर जो है वह शिरीष भाई साहब के बारे में प्रभा को बता देता है। फिर बोला, सच प्रभा, कभी कभी तो मैं उस आदमी की इस बात पर आश्चर्य करता हूँ, हर चीज़ को देखने का उसका अपना अलग ही तरीका है। वह तो जैसे किसी चीज़ को मानता ही नहीं, जिसे देखो उसका खंडन। कहता है हमारे पास अपना इतिहास है ही नहीं, जो कुछ है वह पुराण है जिनमें धर्म, अंधविश्वास और कविताओं का घपला है और वहाँ सच्चाई का पता ही नहीं चलता। या फिर किराए के भाटे द्वारा लिखे हुए कुछ राजाओं के प्रतिष्ठित काव्य हैं जिनमें पांच गांव के राजा को धरती का सिरमौर बताया जाता है। फिर समर शिरीष भाई साहब के बारे में कहता है कि वह आदमी भी अजीब है, वह कुछ मानता ही नहीं है। वह कहता है कि हमारे पास अपना इतिहास है ही नहीं, जो है वह अंधविश्वास, धर्म और कविताओं का एक घपला है जिससे सच्चाई का पता ही नहीं चलता। कहता था कि शास्त्रों और स्मृतियों के नाम पर हमारे पास वे चीज़ें हैं जिनमें कहा गया है कि नियम कायदे पहले बने और मनुष्य समाज बाद में आया। बोलो, जब मनुष्य ही नहीं था तो नियम कायदे पहले बने कैसे और किसके लिए? इस समय हिंदू, मुसलमान, क्रिश्चियन किसी भी धर्म की आदमी को ज़रूरत नहीं है। इस समय तो एक ही धर्म चाहिए, वह मानवता। तो यहाँ पर शिरीष भाई साहब समर से कहते हैं कि हमारे पास जो भी शास्त्र और स्मृति है उनमें यही लिखा हुआ है कि नियम कायदे पहले बन गए और मनुष्य समाज बाद में आया। लेकिन प्रभा से समर पूछता है कि तुम ही बताओ प्रभा, यह कैसे हो सकता है कि नियम पहले बन जाए और मनुष्य बाद में आए? जब मनुष्य बाद में आया तो नियम किसने बनाया? और इस समय हिंदू, मुसलमान, क्रिश्चियन किसी भी धर्म की जरूरत आदमी को नहीं है।
इस समय तो सिर्फ एक ही धर्म चाहिए, वह मानवता। लेकिन मेरी बात बीच में ही टूट गई। किसी ने किवाड़ों को ऐसे जोर से धक्का दिया मानो पूरी ताकत से लात मारी हो। हम लोग पर जैसे बिजली टूट पड़ी। और उसी समय कोई आकर दरवाजे में बहुत जोर से लात मार देता है, जिससे समर का ध्यान एकदम उस तरफ चल जाता है। घबराकर हड़बड़ाते हुए संभले संभले कि बाहर चीख पुकार शुरू हो गई। पहले तो समझ में ही नहीं आया कि यह अचानक हुआ क्या, लेकिन फिर बाबूजी के चीखने का स्वर साफ सुनाई देने लगा। फिर वह सब घबरा गई, आखिरकार हुआ क्या, बाहर में चीख पुकार मच गई थी। पहले तो उन्हें समझ में नहीं आया, लेकिन बाद में वह समझ गए कि बाबूजी चिल्ला रहे हैं। वे मोहल्ले पड़ोस के सुनने की चिंता किए बिना जोर जोर से दहाड़ रहे थे। प्रभा अपने कपड़े ठीक करने लगी थी और मैं लड़खड़ाते घुटनों के साथ किवाड़ की दरारों से झांक कर देख रहा था। बाबूजी एक तरफ खड़े खड़े जोर जोर से कह रहे थे, जवानी हमें भी आई थी, पर ऐसी नहीं कि ना दिन देखे ना रात, जब देखो तब बहू के लिए पड़े हैं। अरे घर में बच्चे हैं, बड़े बूढ़े हैं, किसी का तो लिहाज करो। दस बजने आ रहे हैं और बाबूजी का अभी सवेरा ही नहीं हुआ है। ऐसी भी बेशर्मी किस काम की साली। रात भर ही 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 मस्त हो रहे हैं, चूर हैं जवानी में, न दुनिया का ध्यान है न आंखों की शर्म। आग लगे ऐसे अंधेपन में। नहीं बोलते थे तो ऐसे डरते थे कि औरत ना हो गई, कोई शेरनी हो गई, और अब बोलने लगे तो जब देखो तब उसी के पास मंडरा रहे हैं। सारा घर नहा लिया, धो लिया, काम काज सारा खत्म हो गया और यहाँ अभी गुलछर्रे ही उड़ रहे हैं। तो शायद समर और प्रभा ने यह जो रात भर बातचीत की, यह किसी ने सुन ली थी या फिर बाबूजी ने सुन ली हो, इसलिए वह इतना गुस्सा रहे थे। और वह इसीलिए कहते हैं कि जवानी तो हमें भी आई थी, हमने भी अपनी पत्नी के साथ समय किया है, लेकिन इतना भी नहीं आया था कि ना दिन देखो ना रात, हर समय पत्नी के साथ ही रहो। अरे घर में बच्चे बूढ़े हैं, उनका भी तो कभी लिहाज कर लिया करो। और जब नहीं बोलते थे तब तो ऐसा लगता था जैसे पत्नी नहीं शेरनी हो गई, और अब तो बोलने लग गए हैं तो दिन भर उसी के आसपास में मंडरा रहे हैं। अभी देखो दस बज गए हैं, सारा घर नहा लिया, धो लिया, काम काज सब खत्म हो गया, लेकिन यहाँ तो अभी भी गुलछर्रे उड़ रहे हैं। मतलब वह समर और प्रभा को डांट रहे थे। हम दोनों ने एक दूसरे को इस तरह देखा जैसे कहीं से अचानक बम आकर बीच में फट गया हो। अब क्या हो, फिर झांका। बाबूजी का भाषण निर्बाध जारी था। हालात तो यह हैं और हिम्मत उल्लू के पट्ठों की देखो, ये आगे पढ़ेंगे। लाट साहब ने खत्ती गाड़ दी है ना, साले नवाबजादे कहीं के। फिर बाबूजी और नाराज होते हैं और इसी पर समर और प्रभा एक दूसरे को देखकर कहते हैं कि जैसे अचानक से बम आकर बीच में फट गया हो। लेकिन उसी समय वह जब झांक कर देखते हैं तो बाबूजी कहते हैं, हालत तो यह है कि हिम्मत उल्लू के पट्ठों की तो देखो, यह आगे पढ़ेंगे। मतलब कुछ करने धरने को तो है नहीं, लेकिन इनको आगे पढ़ने का है। लाट साहब ने खत्ती गाड़ दी है ना, साले नवाबजादे कहीं के। तो बाबूजी अभी और नाराज हो रहे थे। हूँ तो रात की धोती की बात, आगे पढ़ने की बात सब बाबूजी के पास पहुंच गई।
जब खूब चीख चिल्लाकर बाबूजी चले गए तो ज़रा से किवाड़ खोलकर प्रभा ने डरते डरते झांका और दबी ढकी सिमटी सिमटाई सी भीगी बिल्ली बनी चुपचाप निकल कर नीचे चली गई। मैं साहस संचित करने लगा कि कैसे निकलकर सबकी आंखों का सामना करूंगा। फिर समर समझ जाता है कि बाबूजी जो इतना नाराज़ हो रहे हैं, ज़रूर उन्होंने यह बात सुन ली थी कि समर जो है वह अपनी पत्नी के लिए साड़ी लाया था और उसने अपने भाई साहब से कहा था कि वह आगे पढ़ना चाहता है। ज़रूर साड़ी और आगे पढ़ने की बात बाबूजी से कही गई है, जिसकी वजह से वह इतने नाराज़ हो गए हैं। और जब बाबूजी वहाँ कर चीख चिल्लाकर चले जाते हैं, तब उसी समय पर प्रभा जो है वो जैसे तैसे करके भीगी बिल्ली बनकर नीचे चुपचाप निकल जाती है और समर चिंता करने लग जाता है कि अब वो कैसे निकल कर सबका सामना करेगा। लगता था जैसे हम लोग कोई घोर अनैतिक और अनुचित अपराध करते हुए रंगे हाथ पकड़ लिए गए हों। और समर को ऐसा लग रहा था जैसे वह और प्रभा कोई घोर अनुचित अपराध करते हुए पकड़े गए हैं। और यहीं पर हमारा यह पार्ट खत्म हो जाता है। इसके अगले पार्ट में हम दूसरे चैप्टर यानी कि जो हमारा सातवां चैप्टर है हम उसको करेंगे।
तो गाइस आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी और अगर ये वीडियो आपके लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल रही होगी तो प्लीज़ इस वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर दीजिए। और अगर आप ऐसे वीडियोस और भी फ्यूचर में देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। और अगर आपके कुछ भी डाउट्स, क्वेरीज या फिर क्वेश्चंस हैं उनको कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिए। एंड अगर आपके कुछ ऐसे दोस्त हैं जो कि इससे कुछ हेल्प पा सकते हैं तो इन ये वीडियो आप उनको भी प्लीज जरूर शेयर कर दीजिएगा। तब तक के लिए do take very good care of yourselves and bye bye and जय हिंद।